नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand exam cracker में। दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है। इसमें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित जितने भी हिंदी के रचनाकार हैं उनके बारे में हम आज का ये टॉपिक कंप्लीट करेंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग। और बीपीडीओ वीडियो के लिए हमारी ये सीरीज चल रही है हिंदी की स्पेशल, तो वीडियो तक इसका सिलेबस हम सोच रहे हैं कि कंप्लीट करा दिया जाए, केवल व्याकरण साहित्य से संबंधित जितना भी है या हिंदी का इतिहास है। इसके अलावा जैसे पर्यायवाची शब्द हो गई, विलोम शब्द हो गई, तत्सम तद्भव, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, देशज विदेशज, इस टाइप के जो भी होंगे वो आप लोग कंप्लीट कर लें, क्योंकि अगर इसमें हम विलोम शब्द या पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे तो एक घंटे के वीडियो में लगभग बीस चालीस ही हम कंप्लीट कर पाएंगे। तो इसमें ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट होने का चांस है, और ये टाइम ऐसा है दस बारह दिन का कि मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट हो, ठीक है। तो छोटे छोटे टॉपिक हम इसमें कंप्लीट करेंगे जल्दी से जल्दी सिलेबस कंप्लीट करने के लिए। तो इसमें देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे, इधर की साइड हमने रचनाकार लिखा है कि इसके रचनाकार कौन है, इनकी रचना कौन सी है, इधर हमने रचना लिखी है, कौन से विधा की रचना है और किस वर्ष इनको ये सम्मान मिला है। तो सबसे पहले बात करेंगे माखनलाल चतुर्वेदी को मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार हिमतरंगिणी के लिए, ठीक है, उन्नीस सौ पचपन में। और ये प्रथम साहित्य अकादमी प्राप्त करता है। साहित्य अकादमी सम्मान प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे, रचनाकार कौन थे, माखनलाल चतुर्वेदी थे। तो अगर पूछा जाएगा कि माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी कब मिला, उन्नीस सौ पचपन में, और पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार भी कब से मिला, उन्नीस सौ पचपन में मिला था, हिमतरंगिणी के लिए दिया गया था और ये एक काव्य विधा की रचना थी। इसके बाद देखिए दोस्तों, राहुल सांकृत्यायन, इनको मिला था मध्य एशिया का इतिहास, इसके लिए इन्हें उन्नीस सौ अट्ठावन में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया और ये इतिहास विधा की रचना है। इतिहास से ही आपको पता चलेगा मध्य एशिया का इतिहास है तो ये क्या है, इतिहास है। इसके बाद देखते हैं रामधारी सिंह दिनकर। हमने कुछ एक दो जो रचनाकार हैं सिलेबस से हटा के भी इसमें ऐड किए हैं, क्योंकि आयोग कई बार सिलेबस से बाहर पूछ सकता है, पूछता भी है, यूकेएसएससी सिलेबस के बाहर भी पूछता है। लड़के कहते हैं कि बाहर से पूछा गया, दो चार सवाल तो आयोग बाहर से पूछता ही है। तो देखिए दोस्तों, ये एक परीक्षा है, ठीक है, आप ब्लेम नहीं कर सकते कि यहाँ से पूछा गया या वहाँ से पूछा गया। आप गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हो, कोई बीए का पेपर नहीं दे रहे हो कि दस पन्नों का एक चित्रा का मॉडल पढ़ा या भावना जो भी आते हैं और रात को एक मॉडल पढ़ा और सुबह पेपर निकल गया। इसके लिए सालों से खुद को तपाना पड़ेगा आपको, तभी जाके सरकारी नौकरी निकलेगी। तो इसमें आपको सिलेबस से भी हटके कुछ यूनिक चीज़ें देखनी चाहिए जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछी जाती हैं। तो इसलिए मैंने इसको भी, रामधारी सिंह दिनकर को भी इसमें ऐड किया है। इनकी रचना है संस्कृति के चार अध्याय और ये एक निबंध है, ठीक है। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया कि संस्कृति के चार अध्याय के रचनाकार कौन है और संस्कृति के चार अध्याय किस विधा की रचना है। तो रामधारी सिंह दिनकर की है, इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी मिला था उन्नीस सौ उनसठ में। अगला देखिए दोस्तों, सुमित्रा नंदन पंत, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए आप इसके आगे, क्योंकि पंत जी से हर दूसरे या तीसरे एग्जाम में उत्तराखंड एग्जाम में सवाल देखने को मिलते हैं। तो इन्हें साहित्य अकादमी मिला था कला और बूढ़ा चांद के लिए 1960 में, और ये इनका ये काव्य रचना है। इसके बाद देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला आलोक पर्व के लिए, ये एक निबंध है और 1973 में इन्हें दिया गया। ये अभी 746 वाला जो एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था। अगला देखते हैं दोस्तों, हरिशंकर परसाई को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ बयासी में, किसके लिए? विकलांग सरदा का दौर, और ये एक व्यंग है। इसके बाद बात करेंगे लीलाधर जगूड़ी को उन्नीस सौ सत्तानवे में दिया गया अनुभव के आकाश में चांद के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार, जो इनकी काव्य रचना है। इसके बाद बात करेंगे मंगलेश डबराल, तो इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है हम जो देखते हैं, इसके लिए मिला था सन 2000 में, ये भी एक काव्य रचना है। नेक्स्ट है दोस्तों वीरेंद्र डंगवाल, इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया 2004 में दुष्चक्र में सृष्टा के लिए, जो इनकी काव्य रचना है। तो मैक्सिमम आपने देखा होगा काव्य रचनाएं, इसके अलावा दो तीन जैसे कोई निबंध है या व्यंग है, ये आपको अलग से याद करना है। मैक्सिमम क्या है? काव्य है। अगला है दोस्तों लास्ट हमारा मनोहर श्याम जोशी, इन्हें मिला था 2005 में साहित्य अकादमी पुरस्कार क्याप के लिए। किसके लिए? क्याप के लिए, जो कि एक उपन्यास है। क्याप किस विधा की रचना है? उपन्यास है। तो इस तरीके से हमने जितने भी इसमें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए गए हिंदी रचना के लिए जो हमारे सिलेबस में है, हमने इसमें सारे कवर कर लिए हैं, तो आपको ये सारे के सारे याद करने चाहिए। और इसके अलावा दोस्तों हिंदी के लिए आपसे ज्ञानपीठ पुरस्कार भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा है यूकेएसएससी ने कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस किस को मिला है। तो सुमित्रा नंदन पंत जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार। किसके लिए दिया गया? चिदम्बरा के लिए। तो ये आपने ध्यान रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया, उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा के लिए। अब देखिए दोस्तों 1965 में ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, 1965 में ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत हुई थी और सबसे पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था 1965 में जी शंकर कुरूप को। किसके दिया गया? जी शंकर कुरूप को दिया गया था पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में, और ये एक मलयालम रचना थी। किस भाषा के लिए दिया गया था? मलयालम के लिए। तो ये आपने ध्यान रखना है।
इसके बाद अगर बात करेंगे, महादेवी वर्मा को दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ बयासी में, हिंदी के लिए। उन्नीस सौ बयासी में दिया गया था महादेवी को यामा रचना के लिए। कौन सी रचना के लिए दिया गया? यामा रचना के लिए दिया गया था। तो ये आपने दो तीन पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? 1965 में जी शंकर को मिला। हिंदी का पहला, अगर पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछा जाएगा तो जी शंकर हो जाएगा। अगर पूछा जाएगा कि हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया तो वो दिया गया हिंदी का पहला सुमित्रा नंदन पंत को, और महादेवी वर्मा को दिया गया उन्नीस सौ बयासी में। तो पैंसठ में जी शंकर, अड़सठ में सुमित्रा नंदन और बयासी में महादेवी। यामा के लिए दिया गया महादेवी को, सुमित्रा नंदन को चिदम्बरा और जी शंकर को दिया गया था मलयालम ओडाकुझल रचना के लिए। तो ये टॉपिक हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक और शेयर जरूर करें।